नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे Lucent Classes में। मेरा नाम है नितिन और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Indian National Congress के इतिहास के बारे में। दोस्तों जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात कीजिए आप, चाहे वो ssc, Upsc, railway, banking, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बारे में बात करें तो इससे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए आते हैं ऑब्जेक्टिव। और ये दोस्तों Indian National Congress जो है हमारा modern history का ही चैप्टर है, तो इसको आज हम लोग कवर करेंगे। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Indian National Congress के इतिहास क्या रहा है, इसकी दोस्तों कितने अच्छे जो लीडर हैं, कि, किसने शुरुआत की है और कितने मॉडरेट लीडर हैं जो इसकी शुरुआत किए हैं, इसके बारे में जानेंगे। इसके एम के बारे में जानेंगे कि आखिर इसकी शुरुआत क्यों की गई, ये भी जानेंगे कि इसके कितने सक्सेस हुए और कितने लिमिटेशन हुए हैं दोस्तों। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, जो हमारी जर्नी रहेगी 1885 से 1947 की जर्नी, इस दौरान देखेंगे कि कितने सारे बैठक हुए और उनके कितने प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष बने और उस अध्यक्षों में कौन-कौन से इवेंट हुए हैं जो हमारे एग्जाम प्रोस्पेक्टिव्स के लिए एकदम इंपॉर्टेंट है, एकदम समझ लीजिए डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एमसीक्यू के। अगर आप चाहते हो कि इससे जुड़े हर एक क्वेश्चन आपकी मुट्ठी में हो तो आपको हमारे साथ इस वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा दोस्तों। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। शुरू करने से पहले दोस्तों बता दें कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन की बेल आइकन को दबा लो और साथ ही साथ हमारा Telegram चैनल है उसको ज्वाइन कर लो। यहाँ पे आपको नोट्स मिलेंगे हमारे, यहीं पे आपको सब कुछ मिलेगा इसी Telegram चैनल पे। इसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ पे जाओ, एक क्लिक पे ज्वाइन हो जाओ। अगर आप Telegram चैनल नहीं ज्वाइन करते हो तो कोई बात नहीं, आप यूज नहीं करते होगे टेलीग्राम, लेकिन आप दोस्तों WhatsApp तो यूज करते ही होगे, तो उसका भी मैंने ग्रुप का लिंक मैंने दे रखी है, वहाँ भी आपको नोट्स मिल जाएंगे। आपको यहाँ तो नोट्स मिलेंगे, साथ ही साथ आपको Gk के नोट्स, Current Affairs और भी बहुत सारे वेरियस नोट्स जो है मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हो। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं।
दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था 1857 रिवोल्ट के बारे में, तो उस वक्त हमने पढ़ा था कि किस तरह जो थे लोग वो अपने रिवोल्ट किए, वो ब्रिटिशर के जितने भी इकोनॉमिक्स थे, सोशल इम्पैक्ट या कहिए इकोनॉमी इम्पैक्ट, रिलीजियस इम्पैक्ट, ये सारे इम्पैक्ट की बात करें तो लोगों के अंदर एक क्रांतिकारी भावना जग गई थी दोस्तों। मतलब उन, उन्होंने वो तंग आ चुके थे ब्रिटिश के जितने भी मतलब वो रूल कर रहे थे उनके इकोनॉमिक्स से या फिर जो भी वो बिल लाते थे उनके वजह से वो तंग आ चुके थे। लोगों ने, लोगों के अंदर एक क्रांतिकारी की भावना जगी और इसी के कारण दोस्तों नेशनल कांग्रेस की शुरुआत हुई। नेशनल कांग्रेस की शुरुआत तो दोस्तों बात करें, इसकी शुरुआत एक रिटायर सिविल सर्वेंट ने किया था 1885 में, जिनका नाम था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, यानी ए ओ ह्यूम, ठीक है, इसकी याद रखिएगा। इन्होंने जो शुरुआत किया था, एक मिनट।
तो दोस्तों ये था आपका इंडियन नेशनल यूनियन था। अगर मैंने इस वीडियो में यूनाइटेड का नाम लिया हो तो वो गलत है, इंडियन नेशनल यूनाइटेड नहीं, ये इंडियन नेशनल यूनियन होगा। किसी जगह मैंने यूनाइटेड का यूज किया है तो प्लीज़ उसको आप लोग गलत समझिएगा, उसको यूनियन होगा उस जगह, just for slip of tongue ऐसा हो गया है मेरा इस जगह कहीं कहीं जगह पे, तो आप लोग प्लीज़ अगर गलत मत समझना उसको, आप लोग ध्यान देना उस पर, ठीक है। इंडियन नेशनल यूनियन की शुरुआत किया गया था ए ओ, ए ओ ह्यूम के द्वारा, बाद में इसको Indian National Congress कर दिया गया था।
किया, लेकिन याद रखिएगा इनके प्रेसिडेंट ये नहीं बने। हाँ, अगर फाउंडर बात बात करें किसने शुरुआत किया तो ए ओ ह्यूम, याद रखिएगा। जो हमारे पहले प्रेसिडेंट बने उनका दोस्तों नाम था डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी उमेश चंद्र बनर्जी इन 1885 फर्स्ट सेशन में बने। और ये फर्स्ट सेशन आपका बॉम्बे में बॉम्बे में हुआ था, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक चीज़ आपको याद रखना है, इसके अंदर टोटल 72 जो थे डेलीगेट्स जो थे एजेंट, इनके पूरे अक्रॉस द कंट्री के वजह कंट्री से ये लोग अटेंड किए, वहाँ से आए थे ये फर्स्ट सेशन में। पहला सेशन आपका बॉम्बे में हुआ था, दूसरा सेशन आपका कोलकाता और तीसरा आपका मद्रास और चौथा आपका इलाहाबाद, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे इसके बारे में जितने भी सेशन हुए और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बहुत पॉइंट याद रखना है, जैसे कि आपको फॉर्मे फॉर्मेशन याद रखना है कि इसकी शुरुआत किसने की थी, इसके प्रेसिडेंट कौन थे, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। इसकी भी आपको आपके बारे में पूछा जा सकता है, इसका फर्स्ट सेशन कब हुआ था, ठीक है। और इसके बारे में पूछा जाता है कि वाइसरॉय जो थे, मतलब डायरेक्टर जनरल इंडिया के उस टाइम जब Indian National Congress की शुरुआत हुई थी दोस्तों, उसको वो कौन थे, तो लॉर्ड डॉल्फिन जो थे, याद रखिएगा, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखिए जब ये शुरुआत हुआ था Indian National Congress का, तो ये कोई फ्रीडम के लिए नहीं शुरुआत हुआ था कि उन्हें फ्रीडम चाहिए था ब्रिटिश से, वो इसलिए इनकी शुरुआत किए थे क्योंकि उन्हें लगता था कि अगर वो सेल्फ गवर्नमेंट करे, अगर राज्यों में ब्रिटिश सरकार जो थी वो चाहती थे ब्रिटिश सरकार से कि उन्हें भी हक मिले, मतलब इंडियन को भी हक मिले उनके राज्यों में और जीने का तौर तरीका भी सीखे दोस्तों। और ये एक पीसफुल बात करें तो एक शांतिकारक ये एक कांग्रेस गठ, गठ संगठन था, ठीक है दोस्तों, जिसमें इसमें बाद में दो हित, हित हिस्सों में बढ़ जाता है, मतलब दो फेज आता है। एक आपका आता है moderate phase, दूसरा आता है extremist phase और तीसरा आपका गांधीयन फेज। जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं वो हमारा moderate phase है। moderate phase आपका 1885 से लेके, ठीक है, 1885 से लेके दोस्तों 1905 तक चला, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, ठीक है। और जो एक्सट्रीम फेज हुआ था वो आपका 1906 से लेके यानी 1906 से लेके 1915 तक रहा, ठीक है, यानी 1915 तक रहा, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। हालांकि नेक्स्ट स्लाइड में बात करें, फिर उसके बाद दोस्तों gandian era आता है। तो हमने इतना जान लिया कि इनमें से कौन-कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड में देखो moderate phase जो अभी मैंने बता रहा था कि देखिए बाद में इसमें दो तरीके के हो जाते हैं, पहला एक नरम दल, दूसरा गरम दल। नरम दल दोस्तों वो है जो वो कांग्रेस था जो आपका एकदम मतलब ब्रिटिश के पॉलिसी पे वो तो जस्टिस पे वो बिलीव करते थे, ठीक है, और वो लोयल थे, मतलब उनके प्रति वो चाहते थे कि अगर हम पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट करेंगे तो भारत सरकार, सॉरी ब्रिटिश सरकार जो थी वो दोस्तों इन्हें राइट देगी और इनके हर एक कहने को मानेंगी। लेकिन बाद में इसको दोस्तों बाद में moderate phase और एक्सट्रीम फेज दोनों मिल गया, मतलब जो नरम दल और गरम दल थे जो थे वो मिल गए। जो गरम जल दल जो थे वो थे दोस्तों उग्रवादी चरण, मतलब उस वक्त बात करें तो उनके अंदर क्रांतिकारी ज़्यादा था, और ये जो थे ये उदारवादी थे, मतलब ये एकदम शांति तरीके से चाहते थे भाई प्रोटेस्ट करना, लेकिन इन्हें विश्वास था, ये नहीं चाहते थे फ्रीडम के लिए, लेकिन बाद में जब दोनों मिले तो बाद में पूर्ण स्वराज दोस्तों पूरी तरह से ये अपना मांगने लगे। जैसे जैसे अपने चरम सीमा पे जो Indian National Congress पहुंचने लगी, उस तरह से ब्रिटिश सरकार को दोस्तों भारत छोड़ के जाना पड़ा और इस वजह से हमारा भारत जो है आज़ाद हुआ। तो हम लोग पढ़ेंगे, ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, यहीं से शुरुआत होता है हमारा समझ लीजिए इंडियन nationalist movement का, ठीक है। तो दोस्तों अभी जैसे कि मैंने बताया मेथड ऑफ मॉडरेट्स का क्या था कि वो लोग बिलीव करते थे पीसफुल मेथड में, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड में, ठीक है। और ये दोस्तों थ्री पी मेथड यूज किए हैं, जैसे प्रेयर करना, पार्टीशन करना, प्रोटेस्ट करना, ये वो कम्प्लीटली मतलब बिलीफ मतलब कहीं तो फेथ था उनके ब्रिटिश जस्टिस सिस्टम पे, ठीक है दोस्तों। लेकिन बाद में ऐसा नहीं होता है, बाद में दोनों मिल जाते हैं, एक गरम दल नरम दल दोनों मिल जाता है बाद में। बाद में तो अभी फिलहाल तो मॉडरेट के बारे में पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग मॉडरेट लीडर्स के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन बात बात करें कि कौन कौन से कांग्रेस में जो moderate phase में जो लीडर थे उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो अगले वाला वीडियो जो मैं अपलोड करूँगा उसमें हम लोग extremists phase के मतलब बात करेंगे। उसमें दोस्तों उन्नीस सौ छः से लेकर उन्नीस सौ पंद्रह तक के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो लीडर थे उनके बारे में, जैसे लाला लाजपत राय, लाल बाल पाल, ये जो आप नाम सुने होंगे उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पे हम लोग केवल moderate phase के बारे में, इस चीज़ को भी याद रखना। फिर उसके बाद हम लोग extremists phase के बारे में पढ़ेंगे, फिर गांधीयन फेज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि प्रोमिनेंट जो मॉडरेट लीडर थे उनके बारे में बात करेंगे, जो इंपॉर्टेंट लीडर थे, जो एकदम शांति से सोचते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से वो मतलब हमें हक मिले, लेकिन वो इंडिपेंडेंस नहीं चाहते थे, मतलब इंडिपेंडेंस की बात वहाँ नहीं वो लोग सोचे थे, उनके विचार उस वक्त नहीं था, ठीक है। वो चाहते थे सेल्फ गवर्नमेंट करना अंडर द ब्रिटिश गवर्नमेंट. तो दादा भाई नौरोजी थे, दादा भाई नौरोजी को दोस्तों एक बात करते हैं, ये भी moderate phase में लीडर थे। और दोस्तों इनके बारे में देखिए कुछ समथिंग पॉइंट मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हैं, आपको इसको याद रखना होगा, ठीक है। जैसे कि दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है grand old man of India, तो आपसे ये पूछा जाएगा एमसीक्यू कि बताइए grand old man of India किसको कहा जाता है, तो दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है, ठीक है। He become the first Indian to become a member of the house of the common in British. ये जो थे पहले ऐसे इंडियन थे जो कि जो ब्रिटिश के हाउस में पार्लियामेंट में इनको सदस्यता मिली थी दोस्तों। और दोस्तों ये थे authored poverty and un British rule. इन्होंने ही दोस्तों सबसे पहले बताया अपने भारत आके लोगों को कि देखो जो ब्रिटिश जो थी वो किस तरह से हमारा यूज कर रही है, हमारा जो पैसा है किस तरह से ब्रिटेन में यूज कर रही है। इन्होंने ही सबसे पहले हमारे देश को जागरूक किया था दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। और इन्होंने तीन बार बात करें तो उप, ये बात करें प्रेसिडेंट बने हैं Indian National Congress के, हम लोग आगे बात करें, ठीक है। तो इस चीज़ को भी याद रखना है आपको। नेक्स्ट है हमारा व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये एक पेशे से वकील थे दोस्तों, और ये जो थे first president of Indian National Congress के पार्टी थे, ठीक है। इस चीज़ को भी याद रखना है। बहुत सारे लोग दोस्तों ए ओ ह्यूम मान देंगे, लेकिन ए ओ ह्यूम जो थे वो Indian National Congress की शुरुआत किए थे, हालांकि इंडियन नेशनल यूनाइटेड की शुरुआत किए थे, बाद में नाम चेंज कर दिया गया था, Indian National Congress कहा किया गया था। फिर बाद में दोस्तों जो प्रेसिडेंट बने, जो पहले प्रेसिडेंट बने वो दोस्तों यही बने जो व्योमेश चंद्र बनर्जी बने, ठीक है। इसका जो फर्स्ट सीजन हुआ था आपका 1885 में
बॉम्बे में हुआ था, ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखना है। और ये पेशे से एक वकील थे, तो ये भी हमारे moderate phase के लीडर थे।
नेक्स्ट है हमारा जी सुब्रमण्यम अय्यर। ये दोस्तों फाउंडर हैं द हिंदू न्यूज़पेपर के, और जहाँ की ये बात करें ये बहुत क्रिटिसाइज़ किए थे, एक मिनट दोस्तों, ओहो, ये क्रिटिसाइज़ किए थे ब्रिटिश समाजवाद की वादियों को, ठीक है, उनकी जो सोच था, विचारधारा था, उनको ये क्रिटिसाइज़ करते थे। और दोस्तों ये फाउंडर है तमिल न्यूज़पेपर के, जो नाम है आपका स्वदेश मित्रन, इसको भी दोस्तों याद रखना है, एक बहुत अच्छा एमसीक्यू इससे बनेगा। और दोस्तों ये को फाउंडर थे मद्रास महाजन सभा के, इसको भी याद रखना है। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए जो कौन थे जो को फाउंडर थे मद्रास सुब्रमण्य महा, मद्रास महाजन सभा के, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट है हमारा गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये दोस्तों इनके बारे में बात करें तो he also a founder of servant of Indian society and regard as the Mahatma Gandhi political guru, ठीक है दोस्तों, ये महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु भी हैं बात करें, और ये हमारे सर्वेंट है इंडियन सोसाइटी के, फाउंडर हैं, सॉरी फाउंडर हैं हमारे सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी के, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। हमारा नेक्स्ट है सर सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ठीक है, ये हमारे बात करें कि फाउंडर है इंडियन नेशनल एसोसिएशन के, ठीक है, आईएनए के, जो कि बाद में इमर्ज हो गया था Indian National Congress में। और दोस्तों इनको राष्ट्रीय गुरु भी कहा जाता है, इस चीज़ को भी याद रखना है, और इंडियन बुरकी भी कहा जाता है, बरकी। और दोस्तों एक बात करें कि clear the Indian civil servant, इनको दोस्तों बात करें ये जो थे एक सिविल सर्वेंट एग्जामिनेशन होता था उस वक्त, जैसा अभी होता है हमारा यूपीएससी का, उस वक्त भी था। तो दोस्तों ये हमारे इंडियन सिविल सर्विस में काम करते थे, लेकिन बाद में इनको डिस्चार्ज कर दिया गया क्योंकि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, काले थे इस वजह से इनको दोस्तों डिस्क्रिमिनेशन करके हटा दिया गया था। ये दोस्तों फाउंडर है द बंगाल बंगाली न्यूज़पेपर के, इस चीज़ को भी याद रखना है। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भारत के राष्ट्रगुरु कौन है, तो आपको बात करना, आपको नाम याद होना चाहिए सर सुखेंद्र नाथ बनर्जी, ठीक है। और भी बहुत सारे लीडर हैं moderate phase में, जैसे कि बात करें रेस बेहरी बेहग, Behari Ghosh, R C Dutt, M G Ranade, ठीक है, ये सब जो आप नाम देख रहे हो दोस्तों, ये सब ये आपके moderate phase के लीडर हैं। अब मेन सेशन हम लोग का शुरू होता है। अब ये हमारा थोड़ा जर्नी हमारा रहेगा, आपका बता दें 1885 से लेकर जर्नी हमारा रहेगा 1946 की, ठीक है, 1946 के जर्नी रहेगा। तो दोस्तों हो सकता है यहाँ पे हमारा वीडियो थोड़ा लंबा हो, ठीक है, तो हम लोग कोशिश करेंगे सब कुछ जानने के बारे में, और यही हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है। वो तो था ही पिछले बार इंपॉर्टेंट, लेकिन ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी से ही अक्सर क्वेश्चन आपके आते हैं। तो देख लो कैसा है। तो बात कर रहे हैं सबसे पहले जो पहला सेशन शुरू हुआ था 1885 में, प्लेस कहाँ हुआ था, बॉम्बे में। उसके प्रेसिडेंट कौन थे, पहले प्रेसिडेंट बने थे डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है। और इवेंट क्या था कि formation of Indian National Congress की शुरुआत की इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट हुआ हमारा एक साल बाद, हमेशा होता है एक साल बाद फिर से बैठक होती है 1886 में कोलकाता में हुआ। अब अब यहाँ पे दादा भाई नौरोजी हैं और उसके बाद में ये प्रेसिडेंट्स रहे हैं 1886 से 1890, मतलब समझिए तीन बार ये प्रेसिडेंसी रह चुके हैं, प्रेसिडेंट अध्यक्ष रह चुके हैं कांग्रेस के। एक बार 1886 में तो रहे ही, फिर 1903 में रहे, फिर 1906 में रहे, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है।
सेकंड बात, थर्ड बात करें कि नाइन एटीन एटी सेवन में ये हुआ हमारा मद्रास में जो थर्ड हुआ था, थर्ड सेशन, ये हमारा जो प्रेसिडेंट थे ये सैयद बहादुरुद्दीन त्याबजी थे, फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट बने, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा जो फोर्थ सेशन हुआ वो हमारा 88 में हुआ था, 1888 में इलाहाबाद में हुआ दोस्तों। और ये जो थे हमारे जो अध्यक्ष बने थे ये जॉर्ज यूले थे और ये हमारे फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट। एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा दोस्तों, ये देखो, एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि Indian National Congress में जो लीडर थे प्रेसिडेंट, वो देखो अलग-अलग धर्म से बात करें तो बिलोंग करते थे और अलग जा-, जातियों से, जैसे कि डब्ल्यू सी बनर्जी एक हिंदू थे, दादा भाई नौरोजी एक फारसी थे, सैयद बहादुरुद्दीन ये थे हमारे आपके मुस्लिम, और जॉर्ज यूली ये हमारे थे क्रिश्चियन। तो देख रहे हो यहाँ पे पता रहे कि ये जो पार्टी है ये सबके लिए है, यानी एक सेकुलरिज्म पार्टी है। और दोस्तों इसको हर एक जगह पे इसको विस्तार से बत-, बात करें तो सेटअप किया गया था हर एक जगह, ताकि लोगों के अंदर नेशनलिज्म की भावना जगे, राष्ट्रवाद की भावना जगे और अपने हक के लिए लड़े। धीरे धीरे बाद में चरम सीमा पे पहुंच जाती है जब दोनों पार्टी जो थी नरम दल गरम दल दोनों मिल जाती है। बाद में देखो बहुत सारे जो एक्सट्रीमिटी लीडर थे नहीं चाहते थे कि कांग्रेस का संगठन मतलब वो ज्वाइन करें, वो चाहते थे भाई कांग्रेस ऐसा पार्टी है जो एक ब्रिटिश सरकार से भीख मांगती है, लेकिन बाद में उनकी भी सोच चेंज हो जाती है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट है हमारा 1986 में सेशन होता है और दोस्तों ये हमारा होता है कोलकाता में। कोलकाता का नाम आपको बहुत सुनने को मिलेगा, ठीक है। ये प्रेसिडेंट हमारे होते हैं रहीम मुत-, मुतल्ला सियानी, ठीक है। ये दोस्तों पहले ऐसे प्रेसिडेंट थे जिनके टाइम में वंदे मातरम सॉन्ग यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट टाइम रविंद्रनाथ के टैगोर के द्वारा यहाँ पे दोस्तों कंपोज किया गया, गाया गया दोस्तों। अब देखिए बहुत सारे आज के डेट में देख लो बहुत सारे मुस्लिम को वंदे मातरम सॉन्ग नहीं गाएंगे, लेकिन दोस्तों देखो इतिहास हमारा कहता है कि सबसे सब पहले एक था और सबसे पहले जो वंदे मातरम जो सॉन्ग था गाया गया वो किसके प्रेसिडेंसी में गया था, एक मुस्लिम की प्रेसिडेंसी में गया था, रहीम मुल्तल्ला सियानी, ठीक है। तो एक चीज़ हमें इतिहास से सीखना चाहिए, ठीक है। तो ये कोलकाता में हुआ था दोस्तों हमारा। फिर बाद में होता है 1899 का, 1899 का लखनऊ में, ये हमारा होता है रमेश चंद्र दत्त के द्वारा, ठीक है, जब प्रेसिडेंट रहते हैं। और ये डिमांड फॉर परमानेंट फिक्टेशन, एक मिनट इसको हटा देता हूँ, ठीक है, demand for permanent fixation of land revenue, ये चाहते थे कि एक परमानेंट लैंड रिवेन्यू दो, दोस्तों वहाँ पे सेटअप हो हमारे कंट्रीज में, ब्रिटिश सरकार से ये डिमांड किए थे, ठीक है। अब हमारा बात करें, अब हमारा आता है 1901 में, जहाँ कोलकाता में होता है दोस्तों, और इसके प्रेसिडेंसी रहे हैं दोस्तों दिस्वा ई वचा, ठीक है, थोड़ा नाम अजीब है लेकिन ठीक है। फर्स्ट टाइम गांधी जी जो इसमें इस टाइम रहते हैं, जो गांधी जी इस कांग्रेस के प्लेटफॉर्म में अपीयर करते हैं, मतलब आते हैं। फिर 1905 में दोस्तों ये जो सभा होती है आपका बनारस में होती है, और इसके जो प्रेसिडेंट रहते हैं वो गोपाल कृष्ण गोखले। देखो जो ब्लू लाइन से जो मैंने आपको डार्क किया हुआ है वो दोस्तों इंपॉर्टेंट है, आपको उसका नाम याद रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे दोस्तों बहुत होते हैं इवेंट, बहुत सारे सेशन हुए, बहुत सारे बैठक हुई, लेकिन जो दोस्तों स्पेशल है मैं वो आपको बताता जाऊँगा कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप ब्लू लाइन से देख रहे हो अंडरलाइन किया हुआ है, ठीक है, जो डार्क किया हुआ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 1905 में बनारस में ये होता है दोस्तों सेशन, बैठक होता है, और उसके जो उस टाइम के जो अध्यक्ष थे वो हमारे थे गोपाल कृष्ण गोखले थे, ठीक है। इस टाइम क्या होता है कि स्वदेशी मूवमेंट दोस्तों चलाया जाता है अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट। यहाँ पे दोस्तों धीरे धीरे अब शुरुआत होती है। फिर देखोगे 1906 में जो प्रेसिडेंट रहते हैं दादा भाई नौरोजी, जो कि कोलकाता में होता है ये सेशन, ठीक है, बैठक होता है। यहाँ पे दोस्तों रिसोल्यूशन होता है कि हमें स्वराज चाहिए, मतलब सेल्फ गवर्नमेंट चाहिए, हमें जितने भी ब्रिटिश के बात करें तो विदेशी जो सामान है उसको बॉयकॉट करें और दोस्तों अपना स्वदेशी मूवमेंट चलाएं और नेशनल एजुकेशन को भी दोस्तों बढ़ावा दें। तो ये दोस्तों था हमारा नारा, हमारा अडॉप्ट किए थे, फोर रिसोल्यूशन हुआ था दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ठीक है। 1907 जो होता है सेशन, उस वहाँ सूरत में होता है और इसके जो प्रेसिडेंट रहे थे रस बिहारी घोष। यहाँ पे दोस्तों जो कांग्रेस था वो दो लीड पार्टी में टूट जाता है, एक moderate phase में और एक एक्सट्रीमिस्ट, extremists phase में दोस्तों टूट जाता है, मतलब एक गरम दल एक नरम दल। बात करें जैसे कि एक उदारवादी मतलब आता है, एक उदारवादी पार्टी, एक उग्रवादी पार्टी, ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखना है।
तो दोस्तों नेक्स्ट है हमारा इलाहाबाद में हुआ सेशन और ये जो अध्यक्ष थे वो बने सर विलियम वेडरबर्न, ठीक है दोस्तों। और ये जो बात करें, ये जो इवेंट हुआ इसमें इसमें मोहम्मद अली जिन्ना ने आलोचना की थी कि सेपरेट इलेक्ट्रो सिस्टम होना चाहिए, इंट्रोड्यूस होना चाहिए बाय द एक्ट ऑफ 1909 के तहत, ठीक है दोस्तों। तो ये उतना इम्पोर्टेंट है, लेकिन बात करें कि उतना भी नहीं है, तो आप लोग इसको थोड़ा याद रखिएगा, ठीक है। बात करें eleven hundred eleven, nineteen hundred eleven में, तो ये सेशन आपका कोलकाता में बैठक हुआ था। प्रेसिडेंट थे आपके बिशन नारायण, बी एन नारायण धर, ठीक है, आपको ये चीज़ याद रखना है, बी एन नारायण धर इनका नाम था, बी एन। और ये जो है पहली बार जन गण मन गाया गया दोस्तों, राष्ट्रगान बना, ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 1915 में दोस्तों ये हमारा हुआ बैठक बॉम्बे में, और इसके जो प्रेसिडेंट थे वो सर एस पी सिन्हा थे, इस चीज़ को भी याद रखना है, एस पी सिन्हा। और ये जो था पहली बार कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस लाया गया ताकि जो गरम दल के जो नेता हैं जो कांग्रेस को छोड़ के चले गए थे वो वापस आ जाएं, एडमिट हो सकें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 1916 में लखनऊ में हुआ ये आयोजन, बैठक हुआ था, और इसके जो प्रेसिडेंसी थे वो थे अंबिका चरण मजुमदार, ठीक है, ए सी मजुमदार, याद रखिएगा। यहाँ पे दोस्तों देखोगे कि दो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे कि जो आपका यूनिटी हुई थी, जब यहाँ पे देखोगे जो गरम दल थे, ये मॉडरेट और एक्सट्रीम एक्सट्रीमिस्ट जो कांग्रेस थे वो दोस्तों एक साथ आ गए थे। तो वो पूछा जाता है वो कब आए थे, किस सेशन में आए थे, तो आपका 1916 में लखनऊ के, लखनऊ में जो हुआ था वहाँ पे आए थे, और जो प्रेसिडेंट थे वो हमारे ए सी मजुमदार थे। यहाँ पे दोस्तों देखोगे मोहम्मद अली जिन्ना की जो पार्टी थी मुस्लिम लीग, यहाँ भी दोस्तों कांग्रेस के साथ आ गई थी और एक ट्रीटी साइन की थी इनके साथ, सॉरी एक पैक्ट साइन की थी इनके साथ। मोहम्मद अली जिन्ना की जो पार्टी थी मुस्लिम लीग, जो कि मुस्लिम समुदाय के लोगों को बढ़ावा देती थी उनके लिए, ताकि साथ में आके लड़ाई लड़ सके।
और दोस्तों 1917 में कलकत्ता, देखो कलकत्ता में हुआ ये बैठक, ये बार बार कलकत्ता क्यों आ रहा है, देखो टोटल बैठक बैठक बता दें तो ये हमारा चार दस टोटल बैठक हुआ था दोस्तों कलकत्ता में, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और ये इसलिए क्योंकि अब देखो नॉर्मल हम जानते हैं कि जो ब्रिटिश थे वो अपना शुरुआती कलकत्ता से ही किए थे, ठीक है। तो उनकी जो प्रेसिडेंसी थी वो कलकत्ता थी, पहली राजधानी कलकत्ता थी, बाद में दिल्ली बनी आज़ादी के बाद, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हुआ था 1917 में कलकत्ता में जो सेशन, इसके जो प्रेसिडेंट थे वो हमारे थी एनी बेसेंट, जो कि फर्स्ट मतलब वोमेन प्रेसिडेंट थी कांग्रेस की। तो आपसे ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपसे पूछा जाएगा, कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए आपके पीएससी एग्जाम में कभी कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है कि जो फर्स्ट इंडियन वोमेन प्रेसिडेंट थी जो कांग्रेस की थी वो कौन थी, उनका क्या नाम था, तो याद रखिए सरोजिनी नायडू। लेकिन ये जो थी एनी बेसेंट, ये हमारी जो थी ये आपकी एरिस की महिला थी आयरलैंड की। तो दोस्तों याद रखिए टोटल जो कांग्रेस में अध्यक्ष रही हैं फीमेल महिला वो तीन रही हैं दोस्तों, ये इस चीज़ को भी याद रखना है, मतलब आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा नाइनटीन एटीन में जो सेशन हुआ था वो दोस्तों बॉम्बे में हुआ था और इसके प्रेसिडेंट सैयद हसन इमाम थे, ठीक है। अब देखिए 1919 में जो अमृतसर में हुआ था सेशन वो थे आपका किसके अध्यक्षता में हुई थी, तो मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुई थी, ठीक है। यहाँ पे जो कांग्रेस थी वो सपोर्ट की खिलाफत मूवमेंट को, ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। अब देखो 1920, 1920 जो है दोस्तों स्पेशल सेशन, इसको आपको याद रखना है। यहाँ जो थे ये कलकत्ता में हुआ था और इसके प्रेसिडेंसी जो थे, प्रेसिडेंट सॉरी प्रेसिडेंट जो थे अध्यक्ष अध्यक्ष जो थे ये लाला लाजपत राय थे। और दोस्तों फिर उनको बाद में ये जो थे महात्मा गांधी जो थे ये नॉन कॉपरेशन रिसोल्यूशन लाए थे, लाला लाजपत राय भी इसका समर्थन किए, लेकिन यहाँ पे जो थी कांग्रेस पार्टी यहाँ पे इसको समर्थन समर्थन ना करके इसको प्रस्ताव को पारित नहीं किया, लेकिन बाद में इसको पारित किया नागपुर के सेशन में। नागपुर में फिर बैठक हुई 1920 में ही, और जो प्रेसिडेंट बने वो हैं आपके वीर राधा राघवाचारी, ठीक है। इस चीज़ को भी याद रखना है, मतलब विजय राघवाचार्य, इस चीज़ को भी याद रखना है। इस, इसमें दोस्तों आपका जो थे कमेटी कांग्रेस के, वहाँ पे दोस्तों इसमें पारित कर दिया गया था जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था, यानी असहयोगी प्रस्ताव को पारित किया गया था। और इसमें दोस्तों एक चीज़ था कि मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो कांग्रेस छोड़ चुके थे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को बहुत याद रखें, तो ये आप चीज़ इसको मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 1922। 1922 आपका गया में बिहार में हुआ था इसका बैठक, और इसके प्रेसिडेंट थे सी आर दास, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। और दोस्तों ये जो थे सी आर दास, इन्होंने ही दोस्तों बाद में कांग्रेस के और दूसरे लीडर के साथ कांग्रेस को छोड़कर इन्होंने एक अपनी समाज पार्टी बनाई, ठीक है, स्वराज पार्टी बनाई, जो कि इसके जो बनाने के जो उद्देश्य था ताकि जितने भी ब्रिटिश की जो ड्रेनिंग पॉलिसी थी, जो गंदी पॉलिसी, उसको बॉयकॉट कर सके। और दोस्तों इसको बनाने वाले थे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, ठीक है। 1924 में ये बेलगाम में हुआ था दोस्तों, ये इस चीज़ को भी आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। और यहाँ पे पहली बार महात्मा गांधी, करमचंद गांधी को प्रेसिडेंट कांग्रेस का बनाया गया था दोस्तों। बेलगाम आपका कर्नाटका में है, ठीक है।
तो यहाँ पे पहली बार महात्मा गांधी बने थे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। अब देखिए 1925 में आपका कानपुर में आपकी प्रेसिडेंट बनी, first Indian women female presidency बनी थी कांग्रेस की सरोजिनी नायडू, ठीक है। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों 1927 में, 1927 में मद्रास में हुआ था बैठक सेशन। इसके जो प्रेसिडेंट थे वो डॉक्टर एम ए अंसारी थे और यहाँ पे दोस्तों रिसोल्यूशन पास हुआ था ताकि जो भी चाइना, ईरान और मेसोपोटामिया के जो लोग हैं वो इंडिया को भी मौका दें, मतलब इंडियन को भी मौका दे युद्ध लड़ने में और बॉयकॉट कर सके सीमन कमीशन को यहाँ पे दोस्तों। और एक चीज़ और, यहाँ पे पूरी तरह से पूर्ण स्वराज बना था, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको भूलना नहीं है, पूर्ण स्वराज यहाँ पे बना था। और दोस्तों 1928 में कलकत्ता में फिर से प्रेसिडेंट मोतीलाल नेहरू बनते हैं और यहाँ पे दोस्तों ऑल फॉर्मेशन किए ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस की, इस चीज़ को आपको याद रखना है, कभी-कभी पूछा जाएगा एग्जाम में, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट है, आपको सब याद करना है। एक दो बार वीडियो देखोगे, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि एक दो बार वीडियो देखोगे तो आपको अच्छे से सब कुछ याद हो जाएगा। 1929 में लाहौर में दोस्तों ये हमारा जवाहरलाल नेहरू जो थे ये दोस्तों प्रेसिडेंट बनते हैं कांग्रेस के और एक रिसोल्यूशन पास होता है पूरी तरह से पूर्ण स्वराज, ताकि पूरा फ्रीडम मतलब समझ लीजिए इंडिया को मतलब अब इंडिपेंडेंसी की लड़ाई लड़ेगी। अब इंडिया यहाँ पे शुरू हो जाती है इंडिपेंडेंस के लिए कि हमें पूरी तरह से स्वतंत्र चाहिए। और सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को भी कम्प्लीटली इंडिपेंडेंस मिल गई थी लॉन्च करने की 26 जनवरी को। इसलिए दोस्तों देखोगे हमारा जो संविधान है रिपब्लिक डे 26 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, इन्हीं के नाम पे। आज से जब उन्नीस सौ नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी से ठीक 20 साल पहले यानी उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ देखो 1931 में कराची में प्रेसिडेंट बने थे वल्लभ भाई पटेल और एक रेजोल्यूशन पास हुआ था दोस्तों, इस चीज़ को भी याद रखें, फंडामेंटल राइट्स और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम का, ठीक है। आपको यहाँ पे इंडोर्समेंट किया गया था गांधी इरविन पैक्ट को, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। 1934 में नेक्स्ट हमारा बॉम्बे में हुआ था, प्रेसिडेंट आपके थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। और ये अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया था दोस्तों कहाँ, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कांग्रेस में, जितना कांग्रेस का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें कुछ अमेंडमेंट की गई थी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को भी आपको पढ़ना है। फिर नेक्स्ट हमारा 1936, ये लखनऊ में आपकी बैठक हुई थी सेशन, इसके जो प्रेसिडेंट थे फिर से जवाहरलाल नेहरू आए हैं और जो सोशलिस्ट आइडिया था जवाहरलाल नेहरू का उसको पुश किए, मतलब आगे बढ़ाएं। फिर 1937 में फैजपुर जो कि यूपी में है आपका, और ये जो प्रेसिडेंट थे वो जवाहरलाल नेहरू थे और ये फर्स्ट सेशन हेल्ड हुआ था विलेज में दोस्तों, याद रखिए, ताकि गांव के जो लोग हैं उनको जागरूक कर सकें और इस लड़ाई में उन्हें भी साथ लेके चलें। फिर दोस्तों 1938 में आपका हीरापुर प्रेसिडेंट बने सुभाष चंद्र बोस और इनका था मिशन कि नेशनल प्लानिंग कमेटी को सेटअप करें under the presidency of Jawaharlal Nehru, okay. तो ये जो थे नेशनल प्लानिंग कमेटी, जब आप इकोनॉमिक्स पढ़ोगे तो उसमें पता चलेगा ये चीज़ के बारे में, नेशनल प्लानिंग कमेटी, ताकि प्लान किया जा सके इकोनॉमिक्स हमारे देश की क्या होगी। और दोस्तों और नेक्स्ट है हमारा 1939 में ये त्रिपुरा में प्रेसिडेंट बने राजेंद्र प्रसाद। देखो सब थे तो जो है ये सुभाष चंद्र बोस ही, लेकिन बाद में रिजाइन दे दिए गांधी जी के कहने पे और बाद में इसको राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था दोस्तों, ठीक है। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब नेक्स्ट है दोस्तों 1940 में हमारे रामगढ़ में प्रेसिडेंट हुआ था ये सेशन 1940 में। इसके प्रेसिडेंट अब्दुल कलाम आज़ाद बने और ये दोस्तों सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को लॉन्च किए पूरे अच्छे तरीके से, सही टाइम पे और सर मतलब सरकमस्टांसेस के साथ, एक समझ लीजिए तरीके के साथ हुआ था। उस वक्त दोस्तों बहुत सारे आंदोलन चल रहे थे, जैसे quit India movement, cabinet mission, ये सब चल रहे थे। तो उस वक्त कांग्रेस की कोई भी सेशन नहीं हुआ उस वक्त। मतलब ये लंबे समय तक, अगर आपसे पूछा जाए कि लंबे समय तक during the war of independence जब नेशनल इंडियन नेशनल मूवमेंट हो रही थी, तो कांग्रेस के कौन से ऐसे प्रेसिडेंट का कौन सा क्या नाम है उनका, अध्यक्ष का नाम बताइए, जो कि लंबे समय तक वो टिके रहे प्रेसिडेंसी अपने पद पे, तो अब्दुल कलाम आज़ाद 1914 के सेशन में, ठीक है। इस चीज़ को फिर बाद में दोस्तों ये 1946 में मेरठ में जेबी कृपलानी जो थी, ये कृपलानी जो है ये हमारे लास्ट रहे, ठीक है। फिर उसके बाद चेंज हुए, ये इंडिपेंडेंस तक रहे हमारे, ठीक है। ये हमारे भारत जब तक आज़ाद हुआ था तब तक ये रहे। तो दोस्तों ये था हमारा टोटल हमारी जर्नी एटीन समझ लीजिए 1885 से 47 तक की जर्नी है, 46 का ये, ठीक है। तो ये समझ लीजिए दोस्तों आपका अब ड्यूटी बनता है कि इस चीज़ को आप दो तीन बार वीडियो देखोगे तो ही याद होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो जो मैंने पॉइंट लिखा है ये एकदम टू द पॉइंट, आपको इसको याद कर लो तो समझ लो कि जितने भी क्वेश्चन आपको आते हैं तो आपकी मुट्ठी में सब रहेंगे। तो दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं कि भाई ये जो मूवमेंट शुरू हुआ था, ये कांग्रेस की जो कमेटी थी, इससे क्या, इसका क्या एम था और क्या क्या मतलब लिमिटेशन हुआ और कितना सक्सेस किया गया। तो ये moderate phase का, ये तो नहीं बात करें, ये moderate phase का बात करेंगे। जो moderate phase का बात करें जैसे कि आपका 1885 से लेके जो आपका 1906 तक रहा, ये moderate phase तक रहा। उस वक्त के दौरान क्या एम था कांग्रेस की, देखिए उस वक्त जो आइडियोलॉजी थी कांग्रेस की, वो चाहती थी कि जो भी मतलब पब्लिक को अवेयर होना चाहिए राइट के खिलाफ, ठीक है। और वो दोस्तों एक बात करें तो पूरी तरह से ये डेमोक्रेटिक सोचते थे, लिबर-, लिबर्टी सोचते थे और कोई वो लोग नहीं चाहते थे। आफ्टर द 1892 वो स्लोगन दिए नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, कोई एबॉलिश करते थे salt tax, duty on sugar, और भी बहुत सारे देख सकते हो आप, एक बार स्क्रीन को पॉज करके आप देख सकते हो क्या क्या इन्होंने किया, ठीक है। यही बेसिकली एम था शुरू करने का, ठीक है, कांग्रेस की कमेटी, ताकि वो एक अच्छे तरीके से, देखिए यहाँ पे कहीं भी इंडिपेंडेंस के लिए नहीं लड़ा गया, ठीक है। जो मॉडरेट के जो नेता थे वो कभी भी इंडिपेंडेंस की मांग, मांग नहीं करते थे, लेकिन एक चीज़ की मांग करते थे कि हमें केवल और केवल हमें हक दो ताकि हम भी मतलब इंडिया के जो लोग हैं वो उनको भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए ताकि एडमिनिस्ट्रेशन कर सकें भारत देश में, ठीक है। और भले नेता कोई भी हो लेकिन हमें राइट चाहिए, ठीक है।
और जो भी बहुत सारे फालतू टैक्सेस लगते थे वो सब हटाना चाहिए, डेवलप करना चाहिए हमारे modern capital capitalist industry in India में। ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीज़ की बात होती थी, यही बेसिकली इसका एम था। अब कितना हद तक ये सक्सेस रहा, तो देखो इंडियन काउंसिल एक्ट नाइनटीन एटीन नाइन्टी टू में हमारा पहली बार अचीवमेंट हुआ था, Indian National Congress को मिला अचीवमेंट, और उन्होंने इस एक्ट के जरिए अपनी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो साइज थी उसको बढ़ाया पूरी तरीके से। ठीक है, उन्होंने समझ लो एक नेशनलिज्म की जो भावना थी लोगों के अंदर वो एक बीज के रूप में रोप दी थी दोस्तों। और एक लोगों की आइडियोलॉजी बात करें कि जो आइडियोलॉजी थी वो थी डेमोक्रेसी, लिबर्टी और इक्वलिटी, ये इस माध्यम से इनको चलना था। और जितने भी जो गंदी पॉलिसी थी ब्रिटिश की उस चीज़ को एबॉलिश करना, एक्सपोज करना था। ठीक है दोस्तों, कुछ बहुत सारे लीडर जैसे कि आपका गोपाल कृष्ण गोखले या एम जी रानाडे जो थे वो भी बहुत सारे जो इंडियन चाइल्ड मैरिज थे और विडोहुड जो था उसको इम्पोज किया दोस्तों। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। अब बात करें लिमिटेशन के बारे में कि उस दौरान क्या-क्या लिमिटेशन थी जो कांग्रेस को उस वक्त नहीं करनी चाहिए थी और क्या फ़ायदा नहीं मिला। तो देखिए जो मॉडरेट नेता थे, जब moderate phase की बात करें मतलब 1885 से 1906 तक, तो देखिए उस वक्त जो था कि पहली बात कि लोग इतने जागरूक नहीं थे, लोगों लोगों को यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं किया गया, केवल और केवल एजुकेटेड पीपल यहाँ पे थे जो कि चलाते थे इस पार्टी को। और यहाँ पे बात करें कि ये पूरी तरह से इंडिपेंडेंट की मांग नहीं कर रहे थे, वो चाहते थे कि हमें राइट मिले, लेकिन इंडिपेंडेंस की बात यहाँ नहीं कोई कर रहा था। गांधी जी ने बोला कि लोगों के पास पावर है, लोगों को जब तक जागरूक नहीं करिएगा तब तक आप खुद इंडिपेंडेंट नहीं हो पाइएगा। तो यहाँ भी उनकी गांधी जी के आइडियोलॉजी को भी इन्होंने उतना नहीं स्वीकारा था दोस्तों, तो इस चीज़ को भी बात कर रहे हैं। फिर उनके अधिकांश विचारों को पश्चिमी राजनीतिक सोच से आकृतित किया गया, जिसमें उन्होंने लोगों से अलग कर दिया गया था, लोगों के प्रति जागरूक नहीं किया गया। लेकिन बाद में दोस्तों बात करें कि 1917 के बाद से सभी लोगों के जगह जगह मतलब सेशन हुए, अब हमने सेशन पढ़े भी किए हैं, अभी थोड़ा देर पहले पढ़े, तो आपने देखा कि किस तरह से विलेज में जवाहरलाल नेहरू विलेज के लोगों को जागरूक किए और इंडिपेंडेंस की वार लड़े, तो इसी तरह से हमारा देश आज़ाद हुआ। तो ये था हमारा moderate phase. बाद में अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कि extremists phase क्या था, उस वक्त के कौन-कौन से नेता जो थे हमारे थे, तो हम लोग उसमें बात करेंगे लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और भी बहुत सारे वेरियस जो भी नेता हैं जो ये पार्टिसिपेट किए थे उस दौरान, ठीक है, फ्रीडम फाइटर की जो लड़ाई लड़े, ठीक है, सबके बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो का अंत दोस्तों यहीं पे कर रहा हूँ मैं। आशा करते हैं आपको दोस्तों पसंद आया होगा हमारा वीडियो। अगर आप हमारा वीडियो पसंद करो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। अगर आपको नोट्स चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, thank you, have a good day.